बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, नरम, मुलायम और मीठा, खूब सारे ड्राई फ्रूट्स के साथ बनाना हलवा। अगर आपने इससे पहले नहीं बनाया है तो ज़रूर बना के देखिए, यकीन मानिए आपको बेहद पसंद आएगा और बच्चों को तो ये हलवा बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। और इसे बनाना बेहद आसान है, तो जब भी बच्चे मीठे की डिमांड करें तो आप ये बनाना हलवा बच्चों के लिए ज़रूर बनाएं। हाय एवरीवन, मैं हूं Deepali, welcome to my channel the pure veg kitchen. तो चलिए फिर बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी है बनाना हलवा बनाना शुरू करते हैं। और इतना आसान है ना, बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाता है। जब भी आपको वीकनेस महसूस हो रही हो तो आप ये बनाना हलवा बनाकर खाएं, क्योंकि बनानाज में तो कार्बोहाइड्रेट्स, फाइबर और पोटेशियम की मात्रा काफ़ी होती है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, राइप बनाना यानी कि पके हुए केले लेने हैं पाँच, और इसका छिलका हम उतार देंगे। अब एक नाइफ़ की मदद से हम बनानास को थोड़े बड़े टुकड़ों में कट कर देते हैं और इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। एक चम्मच की मदद से हम बनाना को मैश करते जाएंगे और इसके थोड़े बहुत चंक्स रहने दीजिए, हलवे में ये काफ़ी टेस्टी लगते हैं। ये देखिए इस तरीके से बनाना को मैश कर देना है और थोड़े बहुत बनानास के चंक्स रहने देने हैं। अब चलते हैं आगे की प्रोसेस में। तो एक कढ़ाई में हमें दो टेबलस्पून देसी घी डाल देना है और जैसे ही घी थोड़ा सा मेल्ट हो जाएगा तो हम इसमें आधा कप मोटी वाली सूजी डाल देंगे और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे, कटे हुए काजू बादाम और किशमिश। ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। सूजी को हमें घी के साथ अच्छे से भून लेना है। तो सबसे पहले हम हाई फ्लेम पे आधे से एक मिनट तक सूजी को भून लेंगे और उसके बाद गैस की फ्लेम को कर देंगे स्लो पे और स्लो फ्लेम पे हमें इसे चार से पाँच मिनट तक भून लेना है। सूजी का कलर हमें चेंज नहीं करना है। जब सूजी हल्की सुनहरी कलर की हो जाएगी तो उसी स्टेज पे हम इसमें जो केले को हमने मैश करके रखा था वो ऐड कर देंगे और इसे हम कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे, क्योंकि केले थोड़े से स्टिकी होते हैं तो कढ़ाई पे चिपकने का डर रहता है। तो हम इसे कंटिन्यूसली चार से पाँच मिनट तक चलाते रहेंगे। ये देखिए, और हल्के हल्के हम इसे चम्मच की मदद से मैश करते जाएंगे। जब सूजी केले के साथ भून जाती है तो मिक्सचर कढ़ाई को छोड़ने लग जाता है। ये देखिए इस तरीके से जब मिक्सचर कढ़ाई को छोड़ने लग जाए तो इसी स्टेज पे हम इसमें एक कटोरी पानी डाल देंगे। जिस कटोरी से हमने सूजी को मेज़र किया था उसी कटोरी से एक कटोरी पानी डाल देना है और ये रूम टेम्परेचर वाला पानी है, हम इसे मिक्स कर देंगे। कोई ज़रूरत नहीं है कि आप गर्म पानी का ही यूज़ करें। और एक कटोरी हम इसमें दूध डाल देंगे। दूध मैं यहाँ पर रूम टेम्परेचर वाला ही यूज़ कर रही हूँ। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। दूध की वजह से हलवे को थोड़ा सा मावे जैसा टेक्सचर आएगा।
सारे मिक्सचर को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना बने और स्लो फ्लेम पे हम इसे तीन से चार मिनट तक पकाएँगे। जब ये थोड़ा सा सूख जाएगा तो हम इसमें आधा कटोरी चीनी डाल देंगे। अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हो तो चीनी थोड़ी और ज़्यादा ऐड कर सकते हो और दो टेबलस्पून देसी घी डाल दे। अब हम इसे चम्मच की मदद से चलाते रहेंगे। धीरे धीरे चीनी मेल्ट होना शुरू हो गई है तो हलवा थोड़ा सा ऐसे गीला हो जाता है, पर तीन से चार मिनट तक हमें इसे और पकाना है तो ये सूख जाएगा। जब हलवे से घी सेपरेट हो जाएगा, परफेक्ट इसी स्टेज पे हमारा बनाना हलवा बन के तैयार हो गया है। तो फटाफट से सर्विंग कर लेते हैं। एक प्लेट में हम ये हलवा निकाल देंगे। तो जब भी आपको वीक महसूस हो रहा हो तो आप ये केले का हलवा बनाकर खाएं, आप एनर्जेटिक फील करोगे और बहुत ही टेस्टी डिलीशियस ये केले का हलवा बच्चे तो बेहद पसंद करेंगे। हलवे के ऊपर हम थोड़े से कटे हुए काजू बादाम और किशमिश डालकर इसे सजा देंगे ताकि दिखने में और भी ज़्यादा अच्छा लगे और थोड़े से केले के स्लाइस से ये डिश को और भी सजा देंगे। जब दिखने में कोई डिश अच्छी लगती है तो बच्चे तो अपने आप खींचे चले आते हैं। तो आप भी ये हलवा घर पे ज़रूर बनाइए और आपके एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें और ऐसे ही मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हर हर महादेव।